पुलिस ने फरजी लिंक जाच के नाम पर ठगी करने वाले शक्स को ग्रफतार किया है पुलिस के मुताविक परदीप लिंक जाच के नाम पर लोगों को नकली मशीन से अल्ट्रा साउंड करके सभी को लड़का होने की बात कहकर उनसे पैसे ठखता था अगर किसी को लड़की हो जाती तो कह देता था कि शायद मशीन से कोई कलती हो गई जबकि लड़का हो जाता तो प्रदीप पर विश्वास कर लेते थे इसी तरह वे लोगों के साथ खगी कर रहा था पुलिस आरोपी युवक से रिमान के दोरान पूस्टाच करेगी और आरोपित युवक से अन्य चीजे भी बरामत की जाएगी पुलिस अधिकारी के मताबिक स्वास्त विवाग ने सूचना दीती कि उन्होंने लिंग जाच के नाम पर एक शक्स को पकड़ा है जिसके बाद उप्युक शक्स को रिमान पर लेने के बाद परदीप के नाम का खुलासा हुआ और उसके बाद पुलिस ने परदीप को गरफतार कर लिया दिनांग 1421 को नोडल अधिकारी जजर डॉक्टर ममता ने फोन किया कि गाउं माचरोली से लड़का लड़की जो जांच करता था वह लड़का हमने पकड़ रख्या हुर आप जल्दी पहुँचो जिस इतलाप है मैं और मेरा स्टाप माचरोली पहुँचे जहां से जैदीप गुरुप शेकर सनौफ जगबिर गाउं पातली को गरफतार किया उसका पुलिस रिफान्ड लिया कल उसको पैस अधालित किया कुछ झोनोन Jeżeli मैं जो यह दूसरा परदीप ए इसका ठ्छकानां बताए रात FOR 14 तारको उसको गरतार किया नहीं 1515 साइक Ohh गरतार किया कल उसको प्यूस धालत करकिन पुलिस रिमांडा से लिकिया दोझ गप पु होया है उसी से अल्ट्रासाउंड की जो आदूनिक मशीन नकली बना रखी वो इसे आदें बरामन्द किया है जो अबोर्शन वगरा कहां कहीं बार ले जाए अबोर्शन नहीं करते थे जी खाली लड़का लड़की बताता था जो खुलासा होगा वो भी आपको बता देंगे क सब्सक्राइब लड़की होगी वो अगर वापस पैसे लेने के लिए गया तो इसने वही कहा दिया मशीजन ते कोई गलती होगी होगी वोपस पैसे दे दिये लड़का वाड़का कोई आया नहीं इसका ये धन्दा चल दिया था जी ऐसे ही बड़ी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ चुड़े रहे हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद